Aryan khan का नाम ड्रग्स मामले में आने के बाद सोशल मीडिया पर कई लोगों ने कहा, अब Aryan का करियर बर्बाद हो गया है, अब फिल्म इंडस्ट्री में उसको लेकर इस तरह का क्रेज नहीं रहेगा। ये भी कहा गया कि किसे पता था कि Aryan को न्यूज़ चैनल वाले लॉन्च करेंगे, हमने तो सोचा कि बाकी स्टार किड्स की तरह Aryan को करण ही लॉन्च करेगा। लेकिन आपको बता दूं कि Aryan के करियर से पहले तो Aryan के arrest होने से शाहरुख का करियर प्रभावित होने लग गया है। 368 करोड़ रुपीस की ब्रांड वैल्यू है shahrukh khan की और shahrukh khan खुद अपने इंटरव्यूज में कह चुके हैं कि मैं एज अ इंसान शाहरुख के लिए नहीं जीता हूं, अब जो कुछ भी मैं करता हूं वो ब्रांड shahrukh khan के लिए करता हूं। और जाहिर सी बात है, इतनी मेहनत करके उन्होंने अपनी इस ब्रांड को इतना बड़ा बनाया, लेकिन उन्हें नहीं पता कि एक इंसिडेंट उनकी इस ब्रांड वैल्यू को इस तरीके से डैमेज कर देगा। ऑलरेडी एक बड़ी ऐप जिसको shahrukh khan प्रमोट करते थे, बायजूस, उसको लेकर तो सोशल मीडिया पर ऐलान हो गया है कि बायजूस से shahrukh khan को हटाओ। हाल ही में shahrukh khan की एक और फिल्म थी, एटली की फिल्म, उसमें शाहरुख काम कर रहे थे, लेकिन अचानक से Aryan का ये केस हो गया तो शाहरुख शूट पर नहीं जा पाए, जिस कारण अब फिल्म प्रभावित हो रही है। सेट लगा हुआ है, परमिशंस ले रखी है, पैसे लग गए हैं, लाखों रुपया पर डे खर्च हो रहा है। ऐसे में शाहरुख के ना पहुंचने से ये सभी पैसा खर्च हो जाता, इसीलिए मेकर्स अब शाहरुख के बॉडी डबल का इस्तेमाल करके सीन्स पिक्चराइज करने की कोशिश कर रहे हैं। और अब एक और ग्रहण शाहरुख के करियर पर यह लगा कि शाहरुख की मच अवेटेड फिल्म Pathan, जिसका काफ़ी बज़ क्रिएट किया गया था, सेट से कई फोटोज वायरल हुए, दीपिका पादुकोण के साथ वो नजर आने वाले हैं और शाहरुख और दीपिका की ऑलरेडी एक हिट फिल्म चेन्नई एक्सप्रेस लोग देख चुके हैं और लोगों को इनकी केमिस्ट्री भी पसंद आई। ऐसे में Pathan फिल्म के लिए ही shahrukh khan और दीपिका स्पेन जाने वाले थे। 10 तारीख से स्पेन में शूटिंग होनी थी, लोकेशंस, होटल्स सबकी बुकिंग्स हो चुकी थी, पैसे दे दिए गए थे, लेकिन अब shahrukh khan का ये स्पेन वाला भी स्केड्यूल जो है वो कैंसिल हो गया है। शाहरुख ने स्पेन जाने से मना कर दिया, यही कारण है कि यशराज ने इस पूरे स्केड्यूल को ही कैंसिल कर दिया है। यानी कि कह सकते हैं कि Aryan के ड्रग्स मामले में नाम आने के कारण शाहरुख बर्बाद हो रहे हैं, उनका करियर डैमेज हो रहा है और शाहरुख से जुड़े लोगों तक भी अब इसका असर आना शुरू हो चुका है। यही कारण है कि सोशल मीडिया पर लोग कह रहे हैं कि Aryan का करियर की तो छोड़ो, शाहरुख ने इतने सालों में अपना जो करियर खड़ा किया वो इस तरीके से प्रभावित होगा ये किसी ने नहीं सोचा था। shahrukh khan ने नाइन्टीज़ से जब अपने करियर की शुरुआत की तब से लेकर अब तक शाहरुख ने अपनी इमेज को बहुत बचा के रखा।
As a gentleman, as a superstar, वो अपनी इमेज को लेकर कॉन्शियस रहे और लोग उनकी स्टोरी को काफ़ी इंस्पायरिंग समझते थे। लेकिन आज जब शाहरुख के बेटे को लेकर इस तरह की खबर आई तो कहीं ना कहीं लोगों को झटका लगा है। और शाहरुख, जिनकी पिछली कुछ फिल्में फ्लॉप थी और दो सालों से कोई शाहरुख की फिल्म भी नहीं आई, इसी बीच सबको इंतज़ार था कि शाहरुख की कोई फिल्म आएगी, लेकिन अब शाहरुख के सारे प्रोजेक्ट्स एक के बाद एक डिले हो चुके हैं।